आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की और छतरी पर टिपटपाती बारिश की बूंदें प्रणब यानि मेरे मन को हर पल बैचेन कर रही थी क्योंकि आज मुझे ओफिस से निकलने में काफी रात हो गई थी उपर से इस बारिश ने जीना हराम कर रखा था और यकीनन मुझे अब कोई बस नहीं मिलेगी मगर फिर भी मैं बश टॉप इस आंस में जा रहा था कि भगवान की दिया से अगर कोई बस लेट चल रही होगी तो मिल सकती है यही सोच के मैं चले जा रहा था रास्ते पर मेरे अलावा दूर दूर तक कोई इनसान नहीं था बस खामोशी और सन्नाटा कुछ देर चलने के बाद मैं बस टॉप पर पहुँचा लेकिन वहाँ पर भी खामोशी ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा खैर बस टॉप में लगी बेंच पर मैंने अपना गीला चाता रखा और खुद भी बैठ गया अभी मुझे वहाँ बैठे हुए 10-15 मिनिट बीते ही थें कि तभी मेरा ध्यान एक चीज पर गया वैसे तो आम तोर पर रात होने के बावजूद भी ये रास्ता लोगों से भरा हुआ ही रहता है तो फिर आज खाली क्यूं है हो सकता है बारिश की वज़ा से ऐसा हो यही सोच कर मैंने उतना दिमाग नहीं लगाया बेंच पर बैठी बैठी मैं आसमान में देखने की कोशिश कर ही रहा था कि तभी किसी ने मेरे कंधे पर हात रखा मैने पलट कर देखा तो मेरे ओफिस का दोस्त मयंक था मैंने चौकते हुए मयंक से कहा मयंक तू कहा था तू इतने दिनों से और तेरा फोन कहा है तेरा इतनी बार तुझे फोन किया लेकिन तू फोन ही नहीं लग रहा था तेरा सब ठीक तो है ना मेरे इतने सारे सवालों का जवाब मयंक ने सिर्फ ये कह कर दिया ठेक हूँ इस पर मैं बोला या ठेक हूँ तेरे चेरे से तो लग नहीं रहा बैठ बता क्या बात है अभी मैंने इतना कहा ही था कि तभी एक बड़ी सी गाड़ी की हौरन सुनाई दी जब मैंने उस आवाज की और मुल कर देखा तुम्हें हैरान रह गया क्योंकि एक तेज रफ्तार बस हमारी और ही चली आ रही थी तभी मयंक बोला मयंक की इतना बोलते ही बस रुकी और हम दोनों बस में चड़ने लगें मेरे और मयंक के अलावा बस में तीसरा कोई पैसेंजर नहीं था खेर मैं और मयंक एक ही सीट पर बैठ गएं साथ ही साथ मैंने कहा बोल क्या हुआ इस पर मयंक ने बताना शुरू किया बात कुछ दिन पहले की है उस दिन मैं तेरी ही तरह आफिस से लेट निकला था चलते चलते मैं बस टॉप पर पहुँचा हालनकी बस मिलने की उम्मीद ना के बराबर थी मगर फिर भी मैं बस टॉप पर जाकर बैठ गया रात बहुत हो चुकी थी और रास्ते पर कोई गाड़ी नजर नहीं आ रही थी जिससे मैं लिफ्ट मांग सकूँ तबी मुझे एक हौरन मारती हुई एक बस आती दिखी उस बस को देख कर मुझे काफी हैरानी हुई मगर मेरे पास और कोई चारा भी नहीं था लिहाजा मैं उस बस में चड़ गया लेकिन अजीब बात तो ये थी कि मेरे अलावा बस में और कोई पैसेंजर नहीं था खेर मैं एक सीट पर जाकर बैठ गया बस काफी रफतार में रास्ते पर दोड़े जा रही थी लेकिन अजीब बात तो ये थी पुरा का पुरा रास्ता खाली होने के बावजूद भी पता नहीं क्यूं ड्रैवर बार बार हॉर्न मारे जा रहा था और बस को भी बहुत तेजी से चला रहा था अभी मैं सीट पर बैठे बैठे होर्न की आवाज को बरदाश कर ही रहा था तभी मुझे ये एहसास हुआ कि इतनी तेज बस चलने के बावजूद भी बस के भीतर जरा भी हवा नहीं आ रही जबकि बस की सारी खिड़कियां खोली हुई थी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है उपर से इन सारी परिशानियों के बीच बस का ड्रैवर हॉर्न बजा बजा कर बार बार सिर्दर्द दे रहा था जिसका जिक्र करते हुए मैंने कंड़क्टर से कहा भी ओ बाई ट्रैवर को बोलो ना बार बार हॉर्न नहीं बजाए लेकिन इस पर कंड़क्टर ने कोई जवाब नहीं दिया कंड़क्टर किसी भूत की तरह चुपचाप दर्वाजे पर ही खड़ा रहा मैंने एक दू बार और कंड़क्टर को आवाज लगाया मगर मेरी बात सुनकर भी उसने अनसुनी कर दी फिर मैंने भी कुछ नहीं बोला और आँख बंद करके सीट पर ही पड़ा रहा मगर उस वक्त मेरा शरीर इतना ठका हुआ था कि मुझे सच में नीदा गई पता नहीं कितनी देर बाद मगर जब मेरी आँख खुली तो मैंने खिड़की से बाहर देखा तो मेरा दिमाग सुन पड़ गया क्योंकि बस उसी बस्टॉप को पार कर रही थी जहां से मैं बस में बैठा था मैं कंड़क्टर पर चिलाने के लिए अभी मोडा ही था तभी मैंने देखा कि थोड़ी दिर पहले तक जो बस बिलकुल खाली जा रही थी वो अब लोगों से खचा कच भरी पड़ी है वो सभी पैसेंजर एक टक मुझे ही देखे जा रहे थे मुझे थोड़ा अजीब तो लगा मगर इसी बिच जब मैंने उन लोगों को ध्यान से देखा तो उनका सरीर पानी से चपचप गिला था पर कैसे क्योंकि उस वक्त जराबी बारिश नहीं हो रही थी और बस में भेंगने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता उन सभी लोगों की आँखों में एक अजीब सी चमक थी जैसे उनके आँखों की जगा लाल रंग की बत्तियां चमक रही हो अभी मैं उन लोगों को देखी रहा था कि तभी अचानक से बस को एक जटका लगा और बस पुल से नीचे पानी में जागिरी मैंग की सारी बात सुनकर मैं जोर जोर से हसने लगा और बोला वा, क्या कहानी है अच्छा है मगर फिर तू बचा कैसे इस पर मैंग बोला बचा नहीं, मर गया मैंग की ये बात सुनकर मुझे और हसिया गई अच्छा, अब तो तू आत्मा बन गया होगा एक काम करना मुझे भी उस बस में ले चल मैं भी मिल लूँगा तेरे उस भूतों से इस पर मैंग कुछ पलो के लिए चुप रहा मगर फिर गंभीर सी आवाज में उसने जो कहा मैंने घूम कर पीछे देखा तो मेरी आँखें फटी की फटी रह गई क्योंकि बस में अपने आप ही धेर सारे पैसेंजर आ गए थें और जैसा मैंग ने बताया था ठीक वैसे ही उन सभी के कपड़े पानी टपक रहा था और तो और उन सभी की आँखें भी लाल थी तभी मुझे एहसास हुआ कि होरन मारती बस काफी स्पीड में चल रही है मगर बस के अंदर जरा भी हवा नहीं आ रही मैं जट से मयंग की ओर पलटा तो उसकी आँखें भी लाल और शरीर पानी में चपचप भींगा हुआ था ये सब देखने के बाद मुझे अब डर लगने लगा था मैं सीट पर से उठकर भागना चाह रहा था लेकिन बस का दर्वाजा बंद और दर्वाजे पर ही कंड़क्टर खड़ा था डर से थर्थर काप रहा मैं किसी जिंदा लाश की तरह उसी सीट पर बैठा रहा मैंक अपनी लाल आँखो से मुझे बार बार घोरे जा रहा था और मैं उससे आँख ना मिलाने की नाकाम कोशिश में था तभी मैंने देखा कि बस का कंड़क्टर चलते हुए मेरी ओर आ रहा है फिर कंड़क्टर मेरे पास आकर रुका और मुझे भाड़ा देने का इशारा किया डरते डरते मैंने अपने शट के उपरी जेब से भाड़ा निकाला और उस कंड़क्टर को भाड़ा देते वक्त जब मेरा हाथ उसके हाथ में सटा तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैंने किसी बर्फ की सिल्ली को छुआ हो मैं ठिटक कर पीछे हड़ गया क्योंकि किसी जिन्दा इंशान का शरीर इतना ठंडा नहीं हो सकता मेरे से भाड़ा लेकर कंड़क्टर फिर से बस के दर्वाजे पर जाकर खड़ा हो गया मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था सब कुछ मेरी समझ से परे था लेकिन मैं इतना जानता था कि अगर मैं इस बस में ज्यादा देर रुका तो मेरे लिए अच्छा नहीं होगा और मुझे यहां से निकलने के लिए कुछ न कुछ करना पड़ेगा मगर क्या ये सूज नहीं रहा था कुछ देर बाद मैं बहुत हिमत जुटा कर अपनी सीट पर से उठा और ड्रैवर को बस रोकने के लिए बोलने ही वाला था तभी मैंने देखा कि ड्रैविंग सीट पर कोई ड्रैवर नहीं है इसका मतलब बस अपने आप ही चले जा रही थी मैंने ये मान लिया था कि अब कुछ नहीं हो सकता मगर तभी बगल में बैठे मैंक ने मेरा एक हाथ पकला और मुझे खेंच कर बसके दर्वाजे की और ले जाने लगा मैं जानता था कि मैंक मेरे साथ क्या करने वाला है मगर मैं हार मान चुका था और खुद को छुडाने की कोशिश तक नहीं कर रहा था लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जो शायद सपने में भी किसी ने नहीं सोचा होगा बस रुकी और दर्वाजा खुला जिसके साथ ही मैंक ने मुझे खेंच कर बस से बाहर फैंक दिया मैंने आसपास देखा तो बस किसी पुल पर चड़ने वाली थी मेरे बस से उतरती ही वो बस पुल पर चड़ गई और थोड़ी दूर जाकर ही पुल की रेलिंग को तोड़ती हुई पानी में जा गिरी मगर अजीब बात तो ये थी कि इतना बड़ा बस पानी में गिरने के बावजूद भी जरा भी आवाज नहीं आई खर मैं वहां से भागा और जैसे तैसे अपने घर पहुचा फिर बाद में कहीं से पता चला कि सच में एक बार एक बस पुल से नीचे गिर गई थी और उसमें सवार सारे लोग मारे गए थे बहुत से लोगों का कहना है कि आज भी वो बस हर रात चलती है मगर उस रात मैंक ने मुझे बस से क्यों उतार दिया था क्या इसलिए क्योंकि मैं उसका काफी अच्छा दोस्त था या कुछ और खर फिर मैंक मुझे कभी नहीं मिला तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आप के पास भी ऐसी ही कोई कहानिया है तो हमारे साथ जरूर शेयर करें तो मैं आर्यन जल्दी मिलूंगा आप से ऐसी ही एक कहानी के साथ